हेलो फ्रेंड, जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि Jet Airways से रिलेटेड कोई भी लेटेस्ट अपडेट आती है तो वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहती है। आज भी इस समय Jet Airways को लेकर दो तीन अच्छी खबरें सामने आ रही है आप सभी लोगों के लिए, जिसकी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो पहली बड़ी खबर यहाँ पर डीजीसीए की तरफ से आ रही है। तो डीजीसीए Jet Airways का रिव्यू करने वाली है, जो कि अगले सप्ताह यानी कि 14 फरवरी से लेकर 17 फरवरी के बीच में होने वाला है। और इसके साथ साथ हमने आपको ये भी बताया था कि Jet Airways March महीने में अपनी टेस्टिंग करने वाली है, जो कि 10 घंटे की रहने वाली है, जो कि दिल्ली एयरपोर्ट या फिर हैदराबाद एयरपोर्ट से होगी। और इन सारे डेवलपमेंट के साथ साथ अब यहाँ पर Jet Airways ने अपने ट्विटर हैंडल अकाउंट से ट्वीट करके ये भी जानकारी दी है कि वो यहाँ पर हायरिंग प्रोसेस भी चालू कर चुके हैं, जिसमें कि वो Pilots, क्रू मेंबर्स और CabinCrew की भर्ती चालू कर रहे हैं। तो आप में से जो लोग भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग इमीडिएट बेसिस पर ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए Jet Airways ने यहाँ पर ये ईमेल आईडी भी दी हुई है। इस ईमेल आईडी पर मेल करके आप Jet Airways से संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये सारी अच्छी खबरें आ रही थी इस वक्त Jet Airways को लेकर, क्योंकि आप में से कई सारे लोग Jet Airways को लेकर सवाल पूछ रहे थे। तो आपको बता दें कि अब यहाँ पर फाइनली Jet Airways की तरफ से टॉप मैनेजमेंट के अलावा दूसरे लोगों की भी हायरिंग प्रोसेस चालू कर दी गई है। तो दोस्तों, यदि सब कुछ सही से होता है और डीजीसीए की तरफ से Jet Airways को फाइनली अप्रूवल मिल जाता है तो March के आखिरी सप्ताह से Jet Airways अपनी उड़ानों को चालू कर देगी। अभी तक Jet Airways को लेकर जो भी लेटेस्ट खबरें आ रही थी वो हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दी। Jet Airways को लेकर जैसे भी कोई भी लेटेस्ट अपडेट आएगी तो वो हम आपको अपने इस चैनल के माध्यम से बताते रहेंगे।